नमस्कार दोस्तों, Study with Gyan Prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। UPSSSC PET की परीक्षा चल रही है, दो बैच कंप्लीट हो चुकी है, दो बैच और होनी है जो कि 16 अक्टूबर को संपन्न होगी। क्वेश्चन पेपर अगर आप देखेंगे जो कि अब तक आपको मिल भी चुके होंगे, आपने देखा भी होगा, तो कई प्रश्न ऐसे हैं जो वाकई चौंकाते हैं और इन प्रश्नों के स्तर को, इन प्रश्नों को गेस करने में या अनुमान लगाने में लगभग सभी कोचिंग संस्थान विफल रहे हैं। जब आप कोई भी संस्थान ज्वाइन करते हैं, कोई भी कोचिंग संस्थान, जैसे कि अगर वो ऑफलाइन है या फिर ऑनलाइन हो, तो वहाँ पर आपको सारे चर्चित टॉपिक कवर करवाए गए। लेकिन जो प्रश्नों का स्तर रहा, उन प्रश्नों को देखकर तो यही लगता था कि मुश्किल से ही किसी कोचिंग संस्थान ने इन प्रश्नों को भी अपने पाठ्यक्रम में शामिल किया होगा। बहुत सारे प्रश्न ऐसे रहे जो कि अभ्यर्थी देखकर उनको लग रहा था कि ये कहाँ से आ गया, ये तो पहली बार आया। इसलिए मैंने आप लोगों से कहा था कि परीक्षा को बिल्कुल भी ड्रॉप मत कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में जब आप जाएंगे तो आपकी सेल्फ स्टडी और आपकी जागरूकता ही आपके काम आने वाली है और वहाँ पर भी आपको गैस ही करना है। मतलब जो एलिमिनेशन मेथड है उसका प्रयोग करके आप कुछ उत्तर निकाल सकते थे, या फिर आपको अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए थोड़ी सी ना कहते हैं ना गैम्बलिंग करनी थी कि चलो यार इस पे लगाते हैं, सही होने का चांसेस ज़्यादा है, गलत होने का कम है, सही हो गया तो ये, गलत हो गया तो ये। तो इस प्रकार से सारे कोचिंग संस्थान तो फिलहाल ऐसे प्रश्नों को पढ़ाने में पूरी तरह से विफल ही कहे जाएंगे, क्योंकि ऐसे प्रश्नों के बारे में किसी ने उम्मीद नहीं की थी। लेकिन मैंने आप लोगों से कहा था कि एग्जाम में कुछ ऐसे प्रश्न होंगे जो कि आपको चौंकाएंगे। तो जितने भी गेस्ट क्वेश्चन पढ़ाए गए और जितनी भी लिस्ट आपको पकड़ाई गई, जितने भी युद्ध, जो वर्तमान युद्धाभ्यास हैं और इंडेक्स हैं, जो भी चर्चित घटनाएं हुई हैं, जो भी अवार्ड आए, जो पुरस्कार दिए गए, उनमें से नहीं प्रश्न ऐसे पूछे गए थे जिन जो कि रेगुलर स्टडी करने वाले बच्चे ही उनको आंसर कर सकते थे। लाइक एज करंट अफेयर को देखिए, कोई भी बहुत चर्चित प्रश्न नहीं पूछा गया। ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए जा रहे हैं या ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं जो कि वही बच्चा उसको आंसर कर पाएगा जो रेगुलर कम से कम 10-15 प्रश्नों को प्रतिदिन देख रहा है। तो इस प्रकार से सबसे बड़ी बात यह कि अगर किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हैं तो अपनी रेगुलरिटी को आप बनाए रखिए। दूसरी बात यह कि यहाँ पर जो कोचिंग संस्थान थे वो सिर्फ जीएस और चर्चित टॉपिक यानी कि जीएस, सामान्य जागरूकता, इतिहास, भूगोल तक ही सीमित रहे। गणित और डीआई पर बहुत कम लोगों ने फोकस किया। गणित तो कुछ लोगों ने पढ़ा भी दिया था, लेकिन गणित से प्रश्न कितने आए, बहुत कम प्रश्न आए। लेकिन डीआई, डीआई वाकई चौंकाने वाला था। डीआई और ग्राफ पर जो क्वेश्चन थे उनको हल करने में अच्छे अच्छे जो एस्पिरेंट थे जिन्होंने खूब तैयारी की थी उनको भी पसीने छूट गए। आपने खुद ही देखा होगा, नहीं देखा है तो क्वेश्चन पेपर जाके देखिए। और जो भी प्रश्न ऐसे थे लग रहा था कि बिल्कुल पूछा जाएगा, यार ये तो बिल्कुल पढ़ लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको छोड़ दिया तो समझ लो कि बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों को तो आयोग ने दरकिनार कर दिया। पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था।
तो जो प्रश्नों का स्तर रहा उसमें से मैंने आप लोगों से कहा था कि तीन तरह के प्रश्न बने। कुछ प्रश्न बहुत ही सरल थे, लेकिन ये प्रश्न ऐसे थे जिनके लिए आपने अगर अपना स्कूल ठीक ठाक कंप्लीट किया था, जब आप पढ़ रहे थे हाई स्कूल इंटरमीडिएट में, अगर स्कूल आपने ठीक ठाक कंप्लीट किया था तो आप उसका उत्तर दे पाए होंगे। दूसरा वो था टफ था। टफ का मतलब उसमें तो बस आपको गेस ही गेस करना था, ठीक है, क्योंकि ऐसे प्रश्न पहली बार आपके सामने आए होंगे। लगभग 80% लोगों ने ऐसे प्रश्नों को पहली बार देखा होगा। और तीसरी बात यह थी जो कि मध्यम वर्गीय, मैंने आप लोगों से कहा था कि मध्यम वर्गीय प्रश्नों का भी मजा मिलेगा आपको, तो ऐसे प्रश्नों को दिमाग लगा के रट के भी कुछ लोगों ने आंसर किया होगा। यहाँ पर क्या काम आया? यहाँ पर आपका काम आया सेल्फ स्टडी और गेस। साथ ही साथ अगर किसी कोचिंग संस्थान ने आपको प्रॉपर गाइड किया था, लेकिन गाइडेंस के साथ साथ जिन लोगों ने सेल्फ स्टडी नहीं की तो उनका भी काम नहीं चलेगा। मतलब यहाँ पर दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। आप कोचिंग संस्थान ऑनलाइन ज्वाइन करें ज़्यादा बेटर है, इससे आपका समय बचता है। दूसरी बात ये, सेल्फ स्टडी सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव रहा। जिन लोगों ने सेल्फ स्टडी की और रेगुलर जिन लोगों ने पढ़ा, चाहे करेंट हो चाहे जीएस हो, उन लोगों का क्वेश्चन पेपर अच्छा गया। ऑल ओवर यही कह सकते हैं कि जो क्वेश्चन पेपर रहे उसमें हर तरीके के प्रश्न पूछे गए। और फिलहाल ये कह सकते हैं आप कि अगर ये जो क्वेश्चन पेपर है इसको एक सामान्य भर्ती को जो कि मतलब सिर्फ सेलेक्टेड एमसीक्यूज के आधार पर हल करने बैठा होगा तो उसको हवा तक नहीं लगी होगी। डीआई के प्रश्नों ने तो छक्के छुड़ा दिए। जिन लोगों ने डीआई की प्रैक्टिस नहीं की है उन लोगों को तो समझ में आ गया होगा कि डीआई का लेवल क्या होता है। खैर, यहाँ पर सब मिला जुला के बात ये रही कि अभी जो पहला दिन रहा उसमें बहुत सारे अभ्यर्थियों ने लगभग, यहाँ पर जो आंकड़े निकल के आ रहे हैं मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर अगर आप, आप आंकड़े देखेंगे, सबसे पहले तो ये भीड़ देखिए, मतलब ये कि बस ज़िंदगी को मुकम्मल करने की तलाश है। ऐ भीड़ तुझमें मुझे अपने चेहरे की पहचान है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भीड़ तो इतनी है कि पूछिए मत, अच्छे अच्छे इंसान इसमें गुम हो जाएं, खो जाएं। और वहीं पर सबसे बड़ी बात यह कि आवाजाही के जो आवागमन के साधन हैं उनकी उपलब्धता भी बहुत कम रही। वही एक अनार तो 10 लाख बीमार वाली स्थिति है, आप खुद ही देख सकते हैं, आपने खुद ही महसूस भी किया होगा। और मैंने कल आप लोगों से कहा था कि जो लोग परीक्षा से संबंधित नहीं हैं या जिनका काम बहुत महत्वपूर्ण हो, वो दो दिन यात्रा ना करें, सबसे बेटर यही रहेगा, क्योंकि दो दिनों तक भीड़ खूब बढ़ने वाली है। आज ही भीड़ काफ़ी रहेगी। और बाकी स्थिति आप देख ही रहे थे कि बहुत सारे एग्ज़ाम सेंटर पर वहाँ पर जमा तो करवा लिए गए थे आपके बैग और मोबाइल फ़ोन, लेकिन मोबाइल फ़ोन का वितरण तो कर दिया गया लाइन लगा के, लेकिन बैग तो यूं ही फेंक दिए गए थे इधर उधर। तो ये भी एक समस्या ही थी। एनीवे अभ्यर्थी हैं तो हिम्मत है, हिम्मत और हौसला है और अभ्यर्थी लगातार लड़ने की हिम्मत भी रखते हैं। बस एक अदद पहचान उनको मिल जाए तो कितना भी दौड़ा लो यार, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन तकलीफ तो तब होती है ना कि जब इतनी मेहनत करने के बावजूद भी उन्हें हाथ या हासिल कुछ नहीं होता है। और उसके बावजूद ये कहा गया था, आपने देखा था कि यूपी ट्रिपल एस सी ने क्या कहा था जब उन्होंने एग्ज़ाम सेंटर भेजा था दो सौ से लेकर सात सौ किलोमीटर तक, तो ये कहा था कि जो सेंध लगाने वाले हैं, जो नकल की व्यवस्था है, उसको तोड़ने के प्रयास किए जा रहे हैं। लेकिन अखबार सारी बातें यहाँ पर बयां कर रहे हैं। पीईटी में सेंध लगाते 21 पकड़े गए हैं। इसमें कुछ पुराने पापी भी हैं, कुछ नए भी शामिल हैं। प्रयागराज के पुष्पेंद्र यादव, अंकित मौर्य गिरफ्तार हुए हैं। एसटीएफ और पुलिस ने की प्रदेश भर में कार्रवाई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे, अब नाम लेना है यहाँ पर, देखो अखबार में पढ़ लेना आप। अब ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है कि एग्जाम में आएंगे, तो इसलिए बस आपको बता देता हूँ कि बहुत सारे यहाँ पर लोग पकड़े गए। जौनपुर में ग्रामोदय इंटर कॉलेज गौरा बासापुर में अनिल कुमार मल्होत्रा, आरा भोजपुर निवासी शंकर दुबे कानपुर में भी पकड़े गए और तमाम जगह पर हैं यार, देख लेना इन सबको। और देख लोगे, देखो कि क्या ये लोग एग्जाम के लिए तो होते नहीं। यहाँ बस ये है कि इनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिल जाए तो मज़ा आ जाए, और परीक्षा अगर नीट एंड क्लीन हो और ऐसी खबरें ना आए तो न जाने कितनों की मन्नतें पूरी हो जाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं करीब सड़सठ प्रतिशत अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी, यानी कि कुछ लोगों ने तो दूरी की वजह से ही, डेफिनेटली बहुत सारे अभ्यर्थियों ने दूरी की वजह से ही परीक्षा छोड़ी होगी। और मुझे लगता है कि इसमें कुछ अभ्यर्थी ऐसे रहे होंगे जिनकी अपनी व्यस्तता रही होगी। महिला अभ्यर्थियों की संख्या इसमें सर्वाधिक रही होगी। आप ये जो फोटो देख रहे हैं आप, ये कानपुर सेंट्रल की फोटो है। पीटी के अभ्यर्थियों से खचाखच भरा रहा। और एग्जाम की बात करें तो पीटी में सेल लगाते अट्ठारह पकड़े गए। हर जगह से अलग अलग न्यूज़ है। और एवरेज में लगभग छः लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने परीक्षा छोड़ी है पहले ही दिन। अभी जो दूसरा दिन है उस दिन देखते हैं, फिर फाइनल आंकड़े निकल के सामने आएंगे। गणित के 25 में से पाँच छः प्रश्न डाटा इंटरप्रिटेशन के थे। सामान्य अध्ययन में इतिहास और विज्ञान के प्रश्न अधिक पूछे गए थे और उसमें भी विज्ञान के भी कुछ जो प्रश्न थे, जैसे किसी एक प्रश्न मुझे याद आ रहा है, अभी मैंने देखा था कि अम्ल में क्या मौजूद होता है। तो मतलब ये ऐसी चीज़ें कोई कोचिंग संस्थान तो नहीं पढ़ाया होगा। हाँ, जब आप हाई स्कूल पढ़ रहे थे और जब आप इंटरमीडिएट पढ़ रहे थे, अगर आपने ठीक से पढ़ा होगा केमिस्ट्री तो तुरंत ही उसका आंसर आप गेस कर पाए होंगे। और डीआई के लिए मैं सही बताऊं तो अगर आप डीआई के साथ साथ पूरे क्वेश्चन पेपर को हल करने बैठेंगे तो एक औसत अभ्यर्थी को दो घंटे कम पड़ जाते हैं, क्योंकि डीआई के जो प्रश्न थे वो इतने आसान लेवल के नहीं थे, खासे कैलकुलेशन की मांग कर रहे थे, या जिनकी खूब प्रैक्टिस रही हो, जो लोग एसएससी लेवल की तैयारी किए हों, उनके लिए डीआई आसान रहा होगा। तो अच्छा, इसी प्रकार इतिहास के भी प्रश्न थे और जीएस से भी कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जिस पर हिंदी के प्रश्न आसान थे। इंग्लिश में जो सिनोनिम्स और एंटोनिम्स पूछे गए थे। तो इंग्लिश जिनकी कमज़ोर रही होगी उनको भी समझ में नहीं आया होगा, क्योंकि इंग्लिश के जो प्रश्न पूछे गए थे सिनोनिम एंटोनिम में वो थोड़े टफ थे। हाँ, जो पैराग्राफ का क्वेश्चन था वो थोड़ा सा आसान था। मिला जुला कर यही कह सकते हैं कि परीक्षा में जो लोग बैठे हैं वो लोग पूरी लोग सभी लोग उम्मीद रखें, क्योंकि सबकी हालत नियर अबाउट एक जैसी है और ऐसा भी नहीं है कि मतलब सभी लोग फेल हो जाओगे। फेल होने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। एक अंक भी अगर आपको मिलेगा तब भी आपको सर्टिफिकेट जारी होगा। और पहली पाली और दूसरी पाली का जो क्वेश्चन पेपर है वो कंबाइंड रूप से सॉल्व करके मैं चैनल पर जल्दी अपलोड कर दूंगा ताकि आप लोग देख पाएँ। और छः लाख से ज़्यादा ने पहले दिन परीक्षा छोड़ दी है, अभी दूसरा दिन होने दो, फिर फाइनल आंकड़ा जो है निकल के सामने आएगा। देखते हैं कि कितने प्रतिशत लोगों ने परीक्षा छोड़ी या कितने लोगों ने परीक्षा छोड़ी, कितने लोग परीक्षा में शामिल हुए। और अभ्यर्थियों को गणित में लंबी गणना ने उलझाया, बसें और ट्रेनें रहीं ठसाठस। पीटी परीक्षा धांधली में एसटीएफ को फाफामऊ के शिवम की तलाश, तो शिवम के जरिए ही साल्वर के संपर्क में आया था, उन्नाव में पकड़ा गया मूल अभ्यर्थी। तो ये सभी लोग और ऐसी घटनाएं फिलहाल तो मतलब जब ऐसी घटनाएं होती हैं तो कई सवाल खड़े करती हैं और ऐसे लोग जब बचते हैं तो ये और बड़े सवाल हैं। 2023 में होगी 2022 की शिक्षक पात्रता परीक्षा। मामला यहाँ पर यूपीटीईटी से है। यूपीटीईटी 2022 में तो हो नहीं पाई, अब 2022 की जो परीक्षा होगी वो 2023 में होगी। और उम्मीद रखिए कि 2023 में जब यूपीटीईटी की परीक्षा होगी तो आपको एक बड़ी शिक्षक भर्ती भी देखने को मिलेगी। ये मुझे विश्वास है कि 2023 में प्राइमरी में शिक्षक भर्ती, एक बड़ी शिक्षक भर्ती आपको देखने में मिलेगी। बाकी बहुत सारे चैनल हैं जो कि आपको अंदर की खबर बता देंगे, उनके सूत्र आपको बहुत कुछ बयां कर देते हैं। Thank you so much, have a great day, जय हिंद। लगे रहिए हमारे साथ। और हाँ, अब आप लोग किस परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं बता दीजिएगा, ताकि ताकि जो है टॉपिक वाइज उसकी स्टडी करवाई जा सके। Have a great day, जय हिंद।